निर्विरोध राज्यसभा पहुँचे इकतालीस उम्मीदवार। जाने पूरी खबर insaaf ki baat पर। नमस्कार, आप देख रहे हैं insaaf ki baat और मैं हूँ आपके साथ प्रियंका चावला। लोकसभा चुनाव से पहले हो रहे राज्यसभा चुनावों की चर्चा जोरों पर है। जहाँ संसद के उच्च सदन राज्यसभा की छप्पन सीटों के लिए 27 फरवरी को चुनाव होना है। इसी बीच छप्पन सीटों में से इकतालीस सीटों पर नेता निर्विरोध निर्वाचित हो गए हैं, क्योंकि इन सीटों पर सिर्फ़ एक ही उम्मीदवार ने नामांकन दाखिल किया था। ऐसे में इन्हें निर्विरोध चुन लिया गया है। वहीं अब पंद्रह राज्यसभा सीटों के लिए 27 फरवरी को मतदान होगा। बता दें कि मंगलवार को राज्यसभा के लिए निर्विरोध चुने गए इकतालीस उम्मीदवारों में कांग्रेस की पूर्व अध्यक्ष सोनिया गांधी, भाजपा प्रमुख जेपी नड्डा, पार्टी में नई शामिल हुए अशोक चौहान और केंद्रीय मंत्री अश्विनी वैष्णव और एल मुरुगन शामिल हैं। इतना ही नहीं, बात जब निर्विरोध चुनाव जीतने की हो रही हो तो भाजपा ने यहाँ भी सबसे आगे रहने का झंडा बुलंद किया है। जी हाँ, दरअसल सत्ताधारी bjp को अभी तक सबसे ज़्यादा 20 सीटें हासिल हुई हैं। इसके अलावा कांग्रेस को छह, टीएमसी को चार, वाईआरएस कांग्रेस को तीन, राजद को दो, बीजेडी को दो और एनसीपी, शिवसेना, बीआरएस और jdu को एक एक सीट मिली है। बता दें कि कांग्रेस की पूर्व अध्यक्ष सोनिया गांधी, bjp के चुन्नी लाल गरासिया और मदन राठौर मंगलवार को राजस्थान से राज्यसभा के लिए निर्विरोध निर्वाचित घोषित किए गए हैं। वहीं जेपी नड्डा और तीन अन्य उम्मीदवारों को गुजरात से राज्यसभा के लिए निर्विरोध निर्वाचित घोषित किया गया है। जानकारी के मुताबिक बाकी बची पंद्रह सीटों पर 27 फरवरी को चुनाव होना है और इन पर कड़ा मुकाबला भी होगा। बता दें कि जिन पंद्रह सीटों पर चुनाव होने हैं वो उत्तर प्रदेश के साथ ही कर्नाटक और हिमाचल प्रदेश की है, जिससे राज्यसभा की चुनावी जंग रोचक बन गई है। ऐसे में देखना ये होगा कि कौन सी पार्टी अपना पेच फंसाने में कामयाब होगी। देश की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहे insaaf ki baat.